डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 5 January 2022 थर्सडे यानी कि गुरुवार के दैनिक Rashifal के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में ओम विष्णवे नमः अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी चतुर्दशी, नक्षत्र मृगशिरा, योग शुक्ल, करण गरज और वार रहेगा गुरुवार और शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 7:15 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 5:39 PM पर। चंद्रमा वृषभ में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा मृगशिरा और सूर्य देवता धनु में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा पूर्व आषाढ़। विशेष मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त 5:26 AM से 6:21 AM, Abhijit मुहूर्त 12:06 PM से 12:48 PM और अमृत काल 11:40 AM से 1:27 PM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 1:45 PM से 3:03 PM और गुलिक काल 9:51 AM से 11:09 AM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार विष्णु चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष राशि शुभ दिन है, धन के हिसाब से बहुत शुभ दिन है। ऐसा लग रहा है कि अचानक से पैसा आ सकता है, कुछ पैसा रुका हुआ था वो भी वापस आ सकता है और इन्वेस्टमेंट के लिए भी आज का दिन अच्छा ही दिख रहा है। ओवरऑल एक डिसिप्लिन आता हुआ दिख रहा है जो पिछले कुछ दिनों से जीवन में गायब हो गया था। फिर भी एक एंग्जाइटी बनी रहेगी, शायद पर्सनल लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ें चल रही हैं जिनको आप हैंडल नहीं कर पा रहे। अपनी सेहत पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। इन्वेस्टमेंट तो मैं बता ही चुका हूँ, दिन अच्छा ही दिख रहा है। इंट्यूशन रहेगी जिसका उपयोग कर सकते हैं। छोटी मोटी चीज़ों से निकलने का प्रयास कीजिए। अपने आप को छोटी मोटी चीज़ों में इतना बांध के रखा है कि बड़ा नहीं सोच पा रहे। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन है, क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, जो प्रॉब्लम्स चल रही थी उनको सॉल्व कर पाएंगे। बिजनेस के हिसाब से भी दिन ठीक ठाक है, लेकिन व्यर्थ की चिंताएं ज़्यादा दिख रही हैं। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, बैलेंस रखिएगा, जजमेंटल कमेंट्स बिल्कुल पास नहीं करने। वैवाहिक जीवन रिलैक्स एटमॉस्फेयर रखिएगा, कुछ भी स्ट्रेस वाली बात मत कीजिएगा, आज प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा नकारात्मक दिन है, जैसा आप चाह रहे हैं वैसा दिन नहीं जाएगा, कुछ काम भी आज अटक सकते हैं। सेहत के हिसाब से हृदय संबंधित कोई रोग है, ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक में आपका <clears throat> 11वां स्थान अत्यंत बली है, तो बता रहा है कि दिन लाभकारी है, धन के हिसाब से भी और वैसे भी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दोबारा पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। टॉरस वृषभ, आज का दिन अपनों के साथ बिताइएगा। दिन अच्छा है, रुके हुए कार्य पूरे हो सकते हैं, डिटर्मिनेशन बहुत अच्छा रहेगा, इसका उपयोग कीजिएगा। चीज़ें आगे बढ़ेंगी, कम्युनिकेशन अच्छा रहेगा, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। लोगों का साथ मिलेगा तो उसका उपयोग कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, शॉर्टकट्स मत लीजिएगा, भारी पड़ेंगे। बिजनेस के हिसाब से अत्यंत लाभकारी दिन है, लाभ होगा। कुछ इवेंट से जुड़ा कार्य करते हैं और लाभ होगा। लव लाइफ दिन तो ठीक है, लेकिन एक ही चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा डिपेंडेंट मत रहिएगा अपने पार्टनर पे। न केवल आज के लिए कह रहा हूँ, आने वाले दिनों के लिए भी कह रहा हूँ। इमोशनल डिपेंडेंसी थोड़ी कम कर लीजिएगा। वैवाहिक जीवन ठीक है, आ, कुछ बातें अगर लग रही हैं कि ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं तो उनको आज डिस्कस मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स, थोड़ा सा नकारात्मक दिन है, थोड़ा उदास फील करेंगे। सेहत के हिसाब से खाने पीने के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो दिन अच्छा है, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी को खीर का भोग लगाकर एक बार उनकी आरती करनी है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ कुछ नया मत कीजिएगा, चीज़ों को सरल रखिएगा। आज उत्साह थोड़ा बढ़ जाएगा, साहस बढ़ जाएगा, लेकिन उस चक्कर में कुछ गड़बड़ भी कर सकते हैं। तो चीज़ों को धैर्यपूर्वक सरलता के साथ आगे बढ़ाइएगा। ओवर एक्साइटमेंट से बिल्कुल बचना है। दिन अच्छा है, जैसा मैं कह रहा हूँ, अच्छी न्यूज़ आ सकती है, लाभ हो सकता है, लेकिन वही चीज़ आपको, जैसा मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ, जो मिथुन राशि के लोग हैं बहुत बुद्धिमान होते हैं, लेकिन कभी-कभी इमेच्योरिटी आ जाती है। वो बुध के कारण होते हैं, क्योंकि बुध, अगर हम ग्रहों की बात करें तो उसमें एक टीनेजर ग्रह है, उनका जो व्यक्तित्व है वो ऐसा ही होता है। वो कभी-कभी इमेच्योरिटी, ओवर एक्साइटमेंट आ जाता है और आज का दिन वैसा ही दिख रहा है। तो थोड़ा सा अपने ऊपर बैलेंस रखिएगा, अपने ऊपर धैर्य रखिएगा। इन्वेस्टमेंट बड़ा अमाउंट नहीं करना। अपने बारे में कुछ नया सीखने का दिन है, अपने आप को जानने का दिन है, तो थोड़ा सा आत्ममंथन करेंगे तो दिन बहुत अच्छा जाएगा। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपको कोई डिसीजन लेना पड़े या आप ऐसी ही पोजीशन पे हैं जहाँ पर बड़े-बड़े डिसीजन लेने पड़ते हैं। आज का दिन थोड़ा कष्टकारी हो सकता है। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा सा अपने कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिए, अपने कनेक्शंस पर ध्यान दीजिए। लव लाइफ बहुत इमोशनल दिन रहेगा, तो आज का दिन कुछ भी ऐसा नहीं छेड़ना टॉपिक जो आपको पता है कि गलत डायरेक्शन में जाएगा। वैवाहिक जीवन, कंपैटिबिलिटी इश्यूज आ सकते हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा रिलैक्स रहिए, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और उसके कारण अपनी ऊर्जा क्षीण कर देते हैं। सेहत के हिसाब से आपको नसों के रोग तंग कर सकते हैं। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो दिन ठीक है, मैंने कहा था भाग्य का साथ भी मिलेगा, बस वो जो शुरू में चीज़ें बताई हैं उनका ध्यान रखिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक है वन, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। कैंसर, कर्क, फोकस की बहुत कमी दिख रही है, इसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। आप जो करने जा रहे हैं क्या वो लॉन्ग टर्म है, क्या उसका लॉन्ग टर्म अच्छा इंपैक्ट रहेगा, क्या वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रहेगा, ईजी रहेगा। अगर कुछ बड़ा कदम लेने जा रहे हैं, सोचिएगा इन सब चीज़ों को।
इमोशनल लोग होते हैं, कभी-कभी इमोशंस में बहकर कुछ गलत चीज़ कर देते हैं कर्क राशि वाले, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इच्छाएं पूरी हो सकती हैं आज या आने वाले समय में भी हो सकती हैं, लेकिन वो जो मैंने शुरू में बात कही फोकस, अगर वो नहीं है तो नहीं हो पाएंगी। फोकस पर बहुत आज काम करना पड़ेगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा। बहुत ज़्यादा आगे के बारे में सोच रहे हैं और सिर्फ पॉजिटिव सोच रहे हैं। अगर जो व्यक्ति केवल पॉजिटिव विचार करता है और पॉजिटिव प्लानिंग करता है, ठीक है, वो भी अच्छी चीज़ है, लेकिन हमेशा उसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या हो सकता है वो भी साथ में लेकर चलना पड़ता है। तभी लोग कभी-कभी फ्यूचर प्लानिंग में विफल होते हैं, क्योंकि वो केवल अच्छी-अच्छी चीज़ें सोचते हैं कि हाँ ये हो जाएगा, ये कर लेंगे, लेकिन उसका जो डाउनफॉल है, जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जो नेगेटिव चीज़ें हैं, वो नहीं सोचते। और ऐसा ही कहीं ना कहीं आपके साथ हो रहा है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है। फाइनेंस संबंधित कार्य करते हैं, लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा है। कुछ एग्रीकल्चर से जुड़ा, फूड प्रोडक्ट से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, लव लाइफ में थोड़ा प्रॉब्लमेटिक दिन है। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है तो आज का दिन कठिन जाएगा। वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा आपके अंदर एक इंटेंसिटी रहेगी आज, और आप बहुत सब कुछ अपने हिसाब से करना चाहेंगे, जो थोड़ा आपके व्यक्तित्व के खिलाफ है। इस चीज़ पर कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कोई बड़े निर्णय लेने से बचिएगा। सेहत के हिसाब से हृदय संबंधित कोई रोग है आपको तो ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक में आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो अचानक से धन लाभ तो हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए आज का दिन ठीक है। कुछ इच्छाएं जो पूरी नहीं हो रही थी वो पूरी हो सकती हैं। एक फोकस वापस आएगा, मन भी अच्छा रहेगा, यानी कि मूड भी अच्छा रहेगा। कुछ बहुत अच्छी खबर जो जिसका वेट कर रहे थे, एंटिसिपेट कर रहे थे, आज उसके संदर्भ संदर्भ में, उसके संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है। बस थोड़ा धैर्य और संतोष बना के रखिएगा। कंटेंट रहिए, थोड़ा सा कंटेंटमेंट की कमी आ रही है आपके अंदर। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। चीज़ों को बहुत सरल रखना है आज, ज़्यादा ड्रामेटिक मेलोड्रामेटिक कुछ भी नहीं करना। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है, लेकिन थोड़ा सा आज आलस्य रहेगा और उसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। बिजनेस बहुत शुभ दिन है, इंट्यूशन अच्छा रहेगा, लेकिन हाँ अगर घर में कुछ प्रॉब्लम चल रही है उसका बिजनेस पर असर नहीं पड़ने देना। ये बैलेंस आपको हमेशा बरकरार रखना है। लव लाइफ के हिसाब से ठीक दिन है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक दिन नहीं दिख रहा। वैवाहिक जीवन यहाँ पे भी दिन ठीक है, थोड़ा अपने लाइफ पार्टनर की अच्छी चीज़ों पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिएगा अगर ज़्यादा ही तनाव हो रहा है, स्पेशली अगर आपके एग्जाम्स आ रहे हैं तो थोड़ा ब्रेक ले लीजिएगा, अपने आप को रिलैक्स रखिएगा। सेहत के हिसाब से जोड़ों के दर्द तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो दिन ठीक है, बैलेंस दिन जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करके विष्णु जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है छः, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। यहाँ कुछ रुके हुए कार्य पूरे हो सकते हैं, लेकिन सेहत का ध्यान दीजिएगा। अगर बहुत ज़्यादा बिजी रह रहे हैं, सेहत खराब चल रही है तो उस पर भी ध्यान आपको देना है। अपने साथ कनेक्शन कहीं ना कहीं खोता जा रहा है, इस पर काम कीजिएगा। अपनी ऊर्जा को सही डायरेक्शन में लेकर जाना है। दिन ठीक है लेकिन मेहनत भरा दिन है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कुछ भी करें तो ये देखिए कि क्या उसमें या उस चीज़ के प्रति आप कमिटमेंट रख पाएंगे लंबे समय के लिए। अगर कुछ बड़ा करने जा रहे हैं तो ये सोच विचार करके ही आगे बढ़िएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है लेकिन ईगो क्लैशेस हो सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से लीडरशिप बनकर लीडरशिप दिखाने का मौका आपको मिल सकता है। अगर आप टूरिज्म से जुड़ा, एनिमल प्रोडक्ट से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से चीज़ों को आज सिंपल रखिएगा। जो बेसिक चीज़ें होती हैं एक रिलेशनशिप की, उस पर ध्यान देना है। वो कम्युनिकेशन हो, रोमांस हो, इन चीज़ों पर ध्यान ज़्यादा देना है। वैवाहिक जीवन, अपने लाइफ पार्टनर के लिए कुछ स्पेशल करने का प्रयास कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम पढ़ता है, बहुत अच्छा करेंगे आज। सेहत के हिसाब से आपको <clears throat> पेट के रोग ज़्यादा तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है, तो थोड़ा अपना सेहत का ध्यान दीजिएगा आज। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। लिब्रा, दिन अच्छा है क्योंकि अपने ऊपर भरोसा बढ़ेगा और अपने आप से आज प्यार करेंगे, यानी कि अपने लिए कुछ स्पेशल करने का प्रयास करेंगे और ऐसा भी समय समय पर करते रहना चाहिए। आज का समय ऐसा है कि हर व्यक्ति इतना बिजी है, कोई एक दूसरे पे ध्यान नहीं देता, तो कहीं ना कहीं अपने आप को खुश करने के लिए कुछ ना कुछ व्यक्ति को करना चाहिए और आज का दिन वैसा ही दिख रहा है। सेल्फ रिफ्लेक्शन का, सेल्फ इवेल्यूशन का, सेल्फ एनालाइजिंग का, इन सब चीज़ों का आज का दिन है। ज़्यादा बाहरी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना, अपने ऊपर ध्यान देना है। आत्ममंथन का दिन है, अपने आप को खुश करने का दिन है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कुछ अच्छे चेंजेस आ रहे हैं जीवन में तो उनको एक्सेप्ट कीजिए और आगे बढ़िए। करियर की जहाँ तक बात है, अच्छा दिन है। कॉर्पोरेट सेक्टर में है, फैशन से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। बिजनेस में भी आज का दिन अच्छा है, लेकिन जो कार्य छूट रहे हैं उनको ज़्यादा देर डिले मत कीजिएगा। लव लाइफ, यहाँ पे थोड़ा सा नेगेटिव दिन दिख रहा है क्योंकि एक दूसरे को समझ नहीं पाएंगे। वैवाहिक जीवन आज का ठीक है, अच्छा है। एक दूसरे को, एक दूसरे के साथ समय व्यतीत करने की प्रयास करेंगे तो और भी अच्छा रहेगा और क्वालिटी टाइम एक दूसरे को दीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अत्यंत लाभकारी दिन है। कुछ भी अगर आपका महत्वपूर्ण कार्य है आज हो जाएगा। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे, चेस्ट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है तो दिन अच्छा ही जाएगा, नए नए आइडियाज आएंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक है दो, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। दिन ठीक है लेकिन इमोशनली दिन ठीक नहीं रहेगा क्योंकि बाहर सब कुछ अच्छा चले, बाहर लोगों को दिखाएं कि हाँ सब ठीक है, लेकिन मन में कुछ दुख चलता रहेगा। अब वो कई कारणों से हो सकता है, वो डिपेंड करता है कुंडली पर पर्टिकुलर व्यक्ति की, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मन में बहुत दुख है।
जो आप अपने अंदर आज रखेंगे उसके कारण शायद कभी-कभी चीज़ों पर ध्यान से, चीज़ों पर से ध्यान भी आपका हट सकता है। एक मैच्योरिटी लानी पड़ेगी। अपने दुश्मनों से सचेत रहें, ऐसे दुश्मनों से स्पेशली जो आपके, जिनके बारे में आपको ज़्यादा पता नहीं है, जो ऐसे लोग होते हैं जो आसपास ही रहते हैं लेकिन हमेशा आपका बुरा चाहते हैं, भले ही आपके सामने आपसे अच्छी अच्छी बातें करें। ऐसे लोगों को जानने का प्रयास कीजिए। कोई ना कोई है आपके जीवन में जो आपके पीठ पीछे ही आपके बारे में बहुत कुछ उल्टा सीधा कहता है, करता है, आपका, आपको नुकसान पहुंचाने का निरंतर प्रयास करता है। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। जैसा मैंने कहा, इमोशनली अच्छा दिन नहीं है, उसका इम्पैक्ट रात को बहुत होगा। बहुत अलग सा, उदास सा थोड़ा फील करेंगे। जो भी है, अगर कुछ है, कोई प्रॉब्लम है, उसको किसी के साथ शेयर कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, ओवर एक्साइटमेंट से बचना है। कुछ ऐसा नहीं करना जो आपको, जिसके बारे में पूरी श्योरिटी नहीं है। बिजनेस के हिसाब से शॉर्टकट्स ले रहे हैं, प्रॉब्लम देगा। लव लाइफ, यहाँ पे चीज़ें ठीक दिख रही हैं, एक दूसरे को समझ पाएंगे, एक अट्रैक्शन रहेगा, एक लाइकेबिलिटी रहेगी। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे भी चीज़ें ठीक ही दिख रही हैं। स्टूडेंट्स, आगे बढ़ेगा जीवन, जो चीज़ें रुक रही थी वो आगे बढ़ेंगी। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी, स्लीप डिसऑर्डर, सर्वाष्टक आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, इमोशंस का स्थान है, तो आज एक इमोशनल रोलर कोस्टर राइड होने वाली है। अप्स एंड डाउन्स बहुत आएंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आप विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है छः, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। धनु सेजिटेरियस, अपने ऊपर विश्वास रखिए, अपने ईश्वर के ऊपर विश्वास रखिए, क्योंकि दोनों की ही कहीं ना कहीं कमी आ रही है। कुछ ऐसा हुआ है शायद रिसेंटली जो अपने ऊपर से विश्वास हट गया है, डगमगा सा गया है। अपने ही डिसीजंस को आज क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, ऐसा सबके साथ होता है। जो भी इनसिक्योरिटीज़ हैं वो तंग करती है। आज का दिन उन पर काबू पाने का है, उन पर विजय पाने का है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, खर्चे कम कीजिए। ऐसा लग रहा है कुछ खर्चे बढ़ रहे हैं। जहाँ तक करियर की बात है, रिलैक्स रहिएगा। कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, जानबूझकर कुछ लोग ऐसी चीज़ें कह सकते हैं, कर सकते हैं जो आपको तंग करने के लिए हो। इन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना, अपने ऊपर कंट्रोल रखना है। बिजनेस के लिए बहुत अच्छा दिन है, जो कार्य अटक रहे थे पूरे हो सकते हैं। लव लाइफ के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है। कुछ ऐसा हो सकता है जो आप बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, या जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वो नहीं होगा। दोनों ही चीज़ें हैं, यानी कि एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं होंगी और जैसा आप चाह रहे थे कि आपका पार्टनर, आपके पार्टनर बिहेव करे, शायद वैसा नहीं करेंगे। कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहेगी जिसके कारण आज का दिन थोड़ा नेगेटिव दिख रहा है। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे चीज़ें ठीक है, वार्तालाप कीजिएगा, कम्युनिकेशन बढ़ाइएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा दिन है, शुभ दिन है। सेहत के हिसाब से वाटर रिटेंशन तंग करेगा, लिवर के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो चीज़ें कुछ आगे तो बढ़ेंगी, लेकिन अपने इमोशंस पर थोड़ा कंट्रोल पाना आपके लिए मुश्किल रहेगा। कम्युनिकेशन पर भी ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है ब्लैक, कलर है आपका, सॉरी शुभ अंक है आपका चार, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कैप्रिकॉन मकर, आज का दिन आपके लिए अच्छा ही दिख रहा है। कोई प्रॉब्लम आ रही थी उससे निकल पाएंगे, कोई कानूनी काम अटक रहे थे वो भी सॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, जो छोटे मोटे होते हैं। बस ईगो से बचिएगा, वो एक चीज़ है जो आज का दिन थोड़ा ख़राब कर सकती है। अदरवाइज़ आज का दिन बहुत अच्छा है। इन्वेस्टमेंट स्टडी रखिएगा, बहुत बड़ा अमाउंट लगाने की कोशिश मत कीजिएगा। ऐसा लग रहा है कि दिन बहुत ऑर्गेनाइज वे में आपका जाएगा, अच्छा दिन है। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे भी दिन अच्छा ही दिख रहा है। स्पेशली अगर टीचिंग से जुड़ा, स्पीकिंग से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं जिसमें बहुत बोलना होता है, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस के हिसाब से दिन थोड़ा सा नेगेटिव है, कुछ रिस्क मत लीजिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, इनसिक्योरिटीज़ पर काम कीजिए, उन पर काबू पाइए, उनको अवॉइड करके, इग्नोर करके कोई प्रॉब्लम कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकती। जो भी इनसिक्योरिटीज़ है उनको पहले एड्रेस कीजिए। वैवाहिक जीवन अच्छा है आज का। आ, कोई बड़ा बड़ी चीज़ अगर डिस्कस करनी है, कोई बड़ा टॉपिक, तो उसके लिए आज का दिन अच्छा है, लेकिन धैर्यपूर्वक और बिना ईगो के। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा जाग जाइए, बहुत चीज़ों को ईजी ले रहे हैं। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका धनस्थान अत्यंत बली है, धन का लाभ हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका वायलेट, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत लाभकारी है। इमोशंस अच्छे रहेंगे, काम बनेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा और जीवन जो अगर रुक गया था, चीज़ें जो रुक गई थी, रुकावटें जो आ रही थी, इन सब चीज़ों में कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। पर्सपेक्टिव बदलेगा। आज बहुत सकारात्मक सोच रहेगी। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन रिलैक्स्ड होकर सब कुछ करना है। ऐसा नहीं कि बहुत स्ट्रेस ले लिया। स्ट्रेस अगर आज लिया, मानसिक शारीरिक दोनों ही प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है, लेकिन आ, क्या बोलेंगे उस पर बहुत ध्यान दीजिएगा, स्पेशली अपने प्रोफेशनल एटमॉस्फेयर में। कुछ भी अनप्रोफेशनल मत बोलिएगा। बिजनेस के हिसाब से अगर कुछ कार्य बहुत महत्वपूर्ण कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, आज उसके अच्छे परिणाम दिखेंगे। लव लाइफ, ज़्यादा कंट्रोलिंग मत बनिएगा, चीज़ों को सरल रखिएगा। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रहा है, एक दूसरे को समझ नहीं पाएंगे, एक दूसरे के साथ कम ही समय आज व्यतीत कीजिएगा और बातचीत भी कम ही कीजिएगा। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स, सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थानीय अत्यंत बली है, तो बता रहा है दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है वन, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। पाइसिस मीन प्लानिंग का दिन है। आने वाले दिन कैसे जाएंगे, कैसे उनको प्लान आउट करना है, इन सब चीज़ों पर विचार कीजिएगा। आज भाग्य का साथ मिलेगा, अवश्य मिलेगा। अचानक से धन लाभ भी हो सकता है।
यही कहूँगा कि अपनी चीज़ों में क्वालिटी पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्वांटिटी पे नहीं। जो भी करते हैं क्वालिटी पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। थोड़ा नेचर भी इनका होता है, थोड़ा आलस्य होता है और क्रिएटिव लोग होते हैं। तो जब तक इनको कुछ क्रिएटिव नहीं मिलता जिसमें अपनी क्वालिटी ये दिखा पाए, निखार पाए, इनका मन नहीं लगता। और ऐसा ही कुछ लग रहा है कि आने वाला समय आपके लिए होने वाला है, तो इसीलिए कह रहा हूँ कि प्लानिंग कीजिए और तैयार रहिए उन चीज़ों के लिए। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। थोड़ा अपने जीवन में वो चीज़ आज कीजिए जो जिसके प्रति बहुत पैशनेट है। कुछ भी हो सकता है, वो खाना हो सकता है, गाना हो सकता है, कोई भी आपकी हॉबी है, आज उस पर ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है। अगर एजुकेशन संबंधित, कम्युनिकेशन संबंधित कुछ भी कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस में भी आज का दिन ठीक ही है, कोई बड़ा निर्णय लेने से बचिएगा बस, अदरवाइज तो ठीक है। लव लाइफ, लव लाइफ भी ठीक है आज की, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिख रही। एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट्स देंगे, एक दूसरे से अच्छी बातें करेंगे, स्नेह दिखाएंगे और अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम दिख रही है, जजमेंटल कमेंट्स मत पास कीजिएगा। स्टूडेंट्स के हिसाब से अत्यंत लाभकारी दिन है। जो प्रॉब्लम्स आ रही थी सॉल्व हो जाएंगी। सेहत, लोअर बैक में दर्द रहेगी, सर्वाष्टक में आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है। थोड़ा खर्चे खर्चों पर कंट्रोल कीजिए, व्यर्थ के खर्चे आज हो सकते हैं। उपाय है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है और किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। तो ये था पाँच जनवरी का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।